नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन सब्सटीट्यूशन रिएक्शन के SE1 MECHANISM के बारे में। देखिए, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल पर अटैक करता है और अंडर डिफरेंट मैकेनिज्म ये रिएक्शंस होती हैं। और आज हम बात करेंगे SE1 MECHANISM के बारे में। SE1 MECHANISM का मतलब है यूनिमोलिकुलर इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस, और ये रिएक्शंस जिस मैकेनिज्म के अंडर प्रोसीड होती हैं उन्हें हम SE1 MECHANISM कहते हैं। देखिए, ये रिएक्शन जो होती हैं, SE1 MECHANISM जो होता है वो एस एन वन मैकेनिज्म के ही एनालॉगस होता है। मीन्स जैसे एस एन वन मैकेनिज्म में कार्ब कैटायन कार्बोकैटायन फॉर्म होता है, तो वैसी SE1 MECHANISM में कार्ब एनायन फॉर्म होता है। और क्योंकि यूनिमोलिकुलर रिएक्शन है तो ये इसमें टू स्टेप में ये कंप्लीट होती है रिएक्शन। पहले स्टेप में स्लो हाइड्रोलाइसिस होती है और कार्बेनाइन फॉर्म होता है। सेकंड स्टेप में कार्बेनाइन और एंटरिंग इलेक्ट्रोफाइल का फास्ट कॉम्बिनेशन होता है। और क्योंकि ये यूनिमोलिकुलर रिएक्शन है तो इसमें जो रेट ऑफ द रिएक्शन होता है वो भी सबस्ट्रेट के कंसंट्रेशन के पर ही डिपेंड करता है। जैसे एस एन वन में, एस एन वन रिएक्शन में भी कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट पर ही रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है, उसी प्रकार SE1 रिएक्शन में भी rate of the reaction substrate के कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है। तो रिएक्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्टेप फर्स्ट में क्या होता है, स्टेप फर्स्ट में स्लो हाइड्रोलाइसिस होता है, क्योंकि ये आप देख रहे हैं यहाँ पर एक सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल है, ये एल्किल ग्रुप है और ये आपका लीविंग ग्रुप है। तो ये इस कार्बन से, एल्किल ग्रुप के कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है ये इलेक्ट्रोफाइल या लीविंग ग्रुप। तो क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है तो अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है इस कार्बन एटम को और अपने को रिलीज हो जाता है, लीव कर जाता है। तो ये आपका कार्बन फॉर्म कर जाता है। सेकंड स्टेप में यहाँ पर एक कार्बन एक अनदर अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल के साथ रिएक्ट करके फास्ट कॉम्बिनेशन करके यहाँ पर प्रोडक्ट फॉर्म कर देता है। तो इलेक्ट्रोफाइल सब्सटीट्यूशन रिएक्शन जो होती हैं ये अकर होती हैं क्योंकि जो लिविंग ग्रुप होता है वो आपका मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है देन कार्बन, और इसीलिए जो कॉमन लिविंग ग्रुप होते हैं वो या तो आपके मेटल्स होते हैं और या तो हाइड्रोजन होते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल के लिए आप देख रहे हैं यहाँ पर ये आपका एल्किल ग्रुप हो गया, हाइड्रोजन हो गया। अगर इसने बेस के साथ रिएक्ट रिएक्शन करी तो एल्किल ग्रुप के कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा ये हाइड्रोजन, जिसके कारण ये हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन इस एल्किल ग्रुप के कार्बन को डोनेट कर देगा और रिलीज हो जाएगा अपने को इस बेस के साथ, तो ये कार्बन आयन फॉर्म हो जाएगा। और सेकंड स्टेप में अनदर ये हमने लिया है ड्यूटेरियम, तो अनदर इलेक्ट्रोफाइल एक्ट करेगा ड्यूटेरियम और ये इस कार्बन आयन के साथ फास्ट कंबाइन होकर के न्यू प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा और ये बेस ऐसे रह जाएगा। तो ये थी आपकी SE1 MECHANISM.